हेलो साथियों, welcome to ROYAL STUDY. दोस्तों आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं और 27 मई 2023 को 3rd shift का एनालिसिस, यानी कि गाइस आज 1st shift हुई है, वो उसमें पेपर आपका नहीं हुआ है ना, 1st shift नहीं हुई है। तो वैसे अगर हम देखें तो ये 2nd shift है आपकी, आपकी और डे के हिसाब से देखें तो ये आपकी 3rd shift रहेगी। तो बेसिकली आज के हिसाब से ये 2nd shift ही आपकी है। आप जो भी आप कहना चाहें कह सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसको हम कवर करेंगे इस क्वेश्चंस के। और इवनिंग वाली शिफ्ट है बेसिकली ये साढ़े, आ, कितने साढ़े चार से साढ़े छः वाली शिफ्ट है बेसिकली ये। पीडीएफ अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो की पीडीएफ आपको मिले तो आप ROYAL STUDY application को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ये स्टेप फॉलो करेंगे आसानी से आप पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। ऑलरेडी अब तक की जो पीडीएफ है यहाँ पर हमने डाल चुके हैं एप्लीकेशन पर स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन में। यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें डली है, आप वन टू वन यहाँ से आप व्यवस्थित रूप से डली है डेट वाइज, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है। हमारी जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की स्पेशल Test series है, अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं किया कर लीजिएगा, बेस्ट टाइम है, बेस्ट ऑफर है और अब तक की सबसे शानदार Test series है, बिल्कुल नए पैटर्न की, लेटेस्ट पैटर्न की इसमें सारी चीज़ें मिली है, ए टू जेड चीज़ें इसमें डली है। क्लियर है। तो आप जरूर से एनरोल करिएगा। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। गाइज हम सभी पांचों सब्जेक्ट के जो क्वेश्चंस है, जीके, साइंस, हिंदी, इंग्लिश और मैथ्स के, ये हम सभी क्वेश्चंस कवर करेंगे और पूरी डिटेल के साथ में, क्योंकि हमें पूरे के पूरे बीसों के बीसों क्वेश्चन सभी के क्वेश्चन जो है मिल चुके हैं, वो हम यहाँ पर कवर आपको करवाएंगे। और आज के जो क्वेश्चंस हमें सेंड किए हैं इस सेकेंड या 3rd shift के, ये क्वेश्चंस भेजे दिव्या जी वर्मा जी जो कि गुना से हैं, इन्होंने 61 स्कोर किया है। मनीष भरवे जी जो कि इंदौर से हैं, इन्होंने भी काफ़ी अच्छी मदद की है हमारी क्वेश्चंस को कलेक्ट करने में। जितेंद्र जी जो कि ग्वालियर में हैं, ग्वालियर से हैं, इन्होंने 63 नंबर स्कोर किया है। तो गाइज इन सभी ने काफ़ी अच्छे क्वेश्चन सेंड किए हैं। मनीष जी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा हमें हेल्प की है क्वेश्चंस को बताने में। एज it is guys ये पूरे के पूरे, पूरे बीसों के बीसों क्वेश्चंस लिखकर लेके आए थे अपने एडमिट कार्ड पर। तो गाइस पूरे के पूरे क्वेश्चंस हमें एज it is पता चल चुके हैं, वो हमें इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपका भी आगे आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चंस जरूर सेंड करें, ताकि हम आपको ऐसा ही एडवांस तरीके से एनालिसिस करवा पाएँ और 100% सटीक एनालिसिस आपको दे पाएँ, ऑथेंटिक क्वेश्चंस आपको दे पाएँ जो आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। वैसे तो बहुत सारे लोग ऑलरेडी आपको फेक क्वेश्चंस बता रहे हैं, बट यहाँ पर हम थोड़ा सा लेट वीडियो लेकर आते हैं, उसके लिए आप सभी से माफ़ी चाहेंगे। क्या है कि जो रियल क्वेश्चंस है, एज it is questions है, सटीक क्वेश्चंस है, वो कलेक्ट करने में टाइम लगता है। क्लियर है। तो उसमें थोड़ा सा आपको वेट करना ही पड़ेगा उस वीडियोस के लिए कि अगर आप चाहते हैं कि आपको रियल क्वेश्चंस पता चले तो आप थोड़ा सा पैसेंस जरूर से रखिएगा, आपको एक एक चीज़ यहाँ पर हम ऑथेंटिक बताते हैं। क्लियर है। आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दे ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले, आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियोस हम लाने की कोशिश करते रहें।
क्लियर है? आइए कंटिन्यू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन पूछा गया, संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? सही जवाब रहेगा doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar ji संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। संविधान की प्रारूप समिति की अध्यक्षता डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने की थी और बी आर अंबेडकर एक बुद्धिमान संवैधानिक विशेषज्ञ थे। उन्होंने लगभग साठ देशों के संविधानों का अध्ययन किया था। उन्हें भारत के संविधान के जनक के रूप में भी मान्यता प्राप्त है। प्रारूप समिति को संविधान का मसौदा तैयार करने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। तो इस समिति के जो अध्यक्ष थे, ये थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर. प्रारूप समिति का गठन 29 अगस्त को उन्नीस सौ सैंतालीस को बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में किया गया था। संविधान बनाने में संविधान सभा को दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा था और मूल संविधान में बाईस भाग तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियाँ थी। क्लियर है? तो ये एक एक पॉइंट आपके लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी है गाइस कि सीधे सीधे यहीं से क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं और इस शिफ्ट में भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस इन्हीं एडिशनल इन्फॉर्मेशन से आपके बने हैं। क्लियर है? महात्मा गांधी के समाधि स्थल को क्या नाम से जाना जाता है? तो राजघाट के नाम से इसको जाना जाता है। देखिए, महात्मा गांधी का जो जन्म हुआ है दो अक्टूबर अठारह को पोरबंदर गुजरात में हुआ। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी था और गुजरात में पोरबंदर के दीवान थे ये। माँ का नाम पुतलीबाई गांधी, जो कि महात्मा गांधी की माँ थी। क्लियर है? कस्तूरबा गांधी की बात करें तो महात्मा गांधी की पत्नी के रूप में इनको जाना जाता है कस्तूरबा गांधी को। अगर हम बात करें गांधी जी की तो इनका पहला सत्याग्रह 1917 में चंपारण सत्याग्रह हुआ था। रविंद्रनाथ टैगोर ने इन्हें महात्मा कहा था सबसे पहले। इसके अलावा गाइस महात्मा आत्मकथा की बात करें इनके तो सत्य के साथ मेरे प्रयोग यानी my experiment with the truth इनकी आत्मकथा है और 30 जनवरी 1948 को इनकी हत्या कर दी गई थी। इसके अलावा अन्य जो महापुरुष है उनके समाधि स्थल भी हम कवर करवा दें आपके। आपके तो अभी तो आपका महात्मा गांधी जी का पूछा गया, हो सकता है नेक्स्ट शिफ्ट आपसे किसी और का पूछ ले। तो देखिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी का जो समाधि स्थल है यह है चैत्य भूमि। इसके अलावा लाल बहादुर शास्त्री जी की है विजय घाट। शक्ति स्थल जो समाधि स्थल है ये इंदिरा गांधी का है। किसान घाट चौधरी चरण सिंह का समाधि स्थल है। वीरभूमि राजीव गांधी की समाधि स्थल है और शांति वन जो है ये जवाहरलाल नेहरू का समाधि स्थल है। तो इनके बारे में भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है गाइज हमारा, सिंधी भाषा को कौन से संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो यह इक्कीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ के तहत इसको जोड़ा गया सिंधी भाषा को। और कल वाला जो हमने अभी फ़र्स्ट शिफ्ट में, इसके पहले वाली जो शिफ्ट हुई थी इसमें, और कल भी इस क्वेश्चंस को हमने कवर करवाया था आपका। अभी तक यहाँ से तीन से चार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं इससे रिलेटेड, तो आप याद रखिएगा दो बार कल भी करवाया था और आज सुबह वाली शिफ्ट में भी इस क्वेश्चंस को हमने कवर करवा दिया है। सीधा सीधा क्वेश्चन यहाँ से आपका आया है। तो सिंधी भाषा को उन्नीस सौ उनसठ के इक्कीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। आठवीं अनुसूची उन भाषाओं को सूचीबद्ध करती है जिन्हें विकसित करने की ज़िम्मेदारी भारत सरकार के पास में होती है। और संविधान की आठवीं अनुसूची में मूल रूप से चौदह भाषाओं को शामिल किया गया था। उन्नीस में अधिनियमित इकहत्तरवें जो संवैधानिक संशोधन है, इसमें तीन और भाषाएं हैं जैसे कोंकणी, मैतेई, मणिपुरी जिसको बोला जाता है, नेपाली, इनको शामिल किया गया था। और बानवे संवैधानिक संशोधन ने 2003 में बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली इनको जोड़ा, जिससे भाषाओं की जो कुल संख्या है यह 22 हो गई। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, मीनाक्षी अम्मन मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो मीनाक्षी अम्मन मंदिर जो है ये आपका वेगई नदी के तट पर स्थित है, याद रखिएगा। मीनाक्षी अम्मन मंदिर तमिलनाडु के बेसिकली एक मंदिर है और ये मदुरै में वेगई जो नदी है इसके दक्षिणी तट पर स्थित है मीनाक्षी अम्मन मंदिर। यह मंदिर तिरुकमा कोट्टम उदया अलुदैया मीनाक्षी जो पार्वती जी का एक रूप है बेसिकली, और भगवान शिव का एक रूप है सुंदेश्वर, सुंदरेश्वर इनको बोला जाता है, इनको इनके रूप में बेसिकली इनको समर्पित है ये। और इस मंदिर में भगवान और देवी दोनों की अलग अलग मंडलों में एक साथ पूजा की जाती है। मंदिर प्राचीन मंदिर शहर मदुरै के केंद्र में स्थित है और इसे कुल केसरा कुलशेखरा पांड्या ने बनवाया था। तो किसके द्वारा इस मंदिर को बनवाया था ये भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन बनाया, भारतीय संविधान के कितने भाग है? तो 25 भागों में भारतीय संविधान को विभाजित किया गया है या बांटा गया है, या भारतीय संविधान के 25 भाग हैं। अब तक भारतीय संविधान के 25 भाग हैं और 470 अनुच्छेद है, 105 संशोधन और 5 अनुलग्नक और 12 अनुसूचियां हैं। क्लियर है? जब इसे पहली बार बनाया गया था तो इसमें 22 भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां शामिल थी। इस प्रकार यह विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। अगला क्वेश्चन है, सार्क के वर्तमान महासचिव कौन है? तो या तो क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया होगा या इनका नाम दे दिया गया होगा और पूछा होगा कि बताइए किसके वर्तमान में महासचिव हैं। इस तरह से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। खैर दोनों का आपका क्वेश्चन तो सेम ही है, अब जो भी हो आपका आंसर में रख दीजिएगा क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस को और आंसर को क्वेश्चंस में रख दीजिए, क्वेश्चंस को आंसर में। तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं इसमें, बट इतना ज़्यादा ये नहीं है, क्वेश्चंस हमें मिल चुका है, ये जो भी पूछा गया हो आपको आंसर पता चल चुका है। सार्क के वर्तमान महासचिव है ऐसा ला रुवान वीराकुन, आपका सही जवाब रहेगा। यह सार्क के वर्तमान में महासचिव है। सार्क का मतलब है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, आप याद रखिएगा। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, क्षेत्रीय अंतर सहकारी संगठन और दक्षिण एशिया में राज्यों का भू राजनयिक संघ है ये बेसिकली। और इसके सदस्य राज्य है अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका, ये इसके सदस्य देश है। इसकी स्थापना 8 दिसंबर को ये उन्नीस सौ पिचासी को। सार्क का जो मुख्यालय है ये काठमांडू नेपाल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, कौन सी नदी पश्चिम की ओर बहती है? तो ये जो नदी है ये नदी है आपकी नर्मदा नदी, ताप्ती नदी और माही नदी। ये तीनों नदियां कहाँ पर बहती है? पश्चिम की ओर बहती है। तो ये आप याद रखिएगा, पश्चिम की ओर बहने वाली प्रमुख नदियों में नर्मदा, ताप्ती और माही नदी प्रमुख है। क्लियर है? और यह साधारण व्यवहार इसलिए है क्योंकि ये जो नदियां हैं घाटियां, ये नदियां घाटियां नहीं बनाती है, बल्कि हिमालय के निर्माण की प्रक्रिया के दौरान उत्तर प्रायद्वीप के झुकने से निर्मित दोषों से ये बहती है और ये दोष विंध्य और सतपुड़ा के समानांतरण चलते रहते हैं। नर्मदा प्रायद्वीप की सबसे बड़ी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। मध्य प्रदेश में अमरकंटक पर्वत श्रृंखला के पास से ये निकलती है और यह देश की पांचवी सबसे बड़ी नदी है, गुजरात की सबसे बड़ी नदी है, मध्य प्रदेश की भी सबसे बड़ी नदी ये नर्मदा नदी है। अगला क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना किस देश से ली गई? तो अमेरिका से ली गई, अमेरिकी देश से ये ली गई, अमेरिकी संविधान से ली गई संविधान की प्रस्तावना। उद्देश्य प्रस्ताव में सन्निहित आदर्श संविधान की प्रस्तावना में ईमानदारी से परिलक्षित होते हैं और यह संविधान के उद्देश्यों और उद्देश्यों को संक्षेप में प्रस्तुत करता है। तो यह संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से उधार ली गई विशेषता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पंडित नेहरू द्वारा तैयार और पेश की गई संविधान द्वारा, संविधान सभा द्वारा स्वीकृत उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, आसियान का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जकार्ता, इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय है आसियान का। क्लियर है? आसियान इसका सचिवालय इंडोनेशिया जकार्ता में है। आसियान की बात करें, association of South East Asian nation या दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन, ये इसका फुल फॉर्म है। एशियान की, आसियान की स्थापना हुई है उन्नीस सौ उनसठ में बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर के साथ में इसकी स्थापना हुई। आसियान संगठन में 11 सदस्य देश हैं। इसमें Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar, Cambodia और ईस्ट तिमोर, ये आठ ग्यारह देश इसमें शामिल है। आठ अगस्त को आसियान दिवस के रूप में बेसिकली मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कितने विशेष आर्थिक क्षेत्र है, यानी सेज कितने हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, तो इनकी संख्या फाइव है, पांच आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश राज्य तेजी से IT कंपनियों के पसंदीदा स्थान के रूप में उभरा है और मध्य प्रदेश में पांच परिचालन विशेष आर्थिक क्षेत्र है, सात अधिसूचित विशेष आर्थिक क्षेत्र है और बारह औपचारिक रूप से स्वीकृत विशेष आर्थिक क्षेत्र हैं। क्लियर है। इलेक्ट्रॉनिक्स परिसर इंदौर में मौजूदा IT park है, क्रिस्टल IT park Indore में है, मालनपुर ग्वालियर में स्थित है। इसके अलावा भोपाल और जबलपुर में प्रस्तावित IT park अभी बने हैं, यह प्रस्तावित है, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, गीता गोपीनाथ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की उप प्रबंध निदेशक है, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है ये पूछा है। वाशिंगटन डीसी अमेरिका आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय संयुक्त राज्य अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवालीस को हुई। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष 190 देशों का एक संगठन है और यहाँ वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करने, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुविधाजनक बनाने और उच्च रोजगार और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने और विश्व भर में गरीबी को कम करने के लिए बेसिकली काम कर रहा है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, भूपेन हजारिका को भारत रत्न कब मिला? तो 2019 में भूपेन हजारिका को भारत रत्न दिया गया। भूपेन हजारिका एक असमिया गायक संगीतकार है। 2019 में भूपेन हजारिका, नानाजी देशमुख, प्रणब मुखर्जी, इन तीनों को एक साथ सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, चेत्रोल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो हिमाचल प्रदेश में मनाया जाता है चेत्रोल त्योहार। सिरमौर क्षेत्र का एक लोकप्रिय त्योहार है ये और यह चैत्र के महीने में चंद्रमा के शुक्ल पक्ष में एक निश्चित दिन पर मनाया जाता है और इस दिन घर की दीवारों को साफ किया जाता है, रंगा जाता है और नर जानवरों और फसलों की आकृतियों से सजाया जाता है, जो बहुतायत का प्रतीक बेसिकली माना जाता है और इसे चित्रों का त्योहार भी कहा जाता है, इसीलिए इसको चेत्रोल त्योहार के नाम से जाना जाता है।
अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मी भंडार योजना किस राज्य ने शुरू की? तो पश्चिम बंगाल आपका करेक्ट आंसर रहेगा। पश्चिम बंगाल राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए लक्ष्मी भंडार योजना शुरू की है और पश्चिम बंगाल लक्ष्मी भंडार योजना के अंतर्गत अनुसूचित जाति जनजाति के परिवार की महिलाओं को की जो मुखिया होगी उनको एक हज़ार रुपये और सामान्य वर्ग के परिवार की महिलाओं को पाँच सौ रुपये महीने हर हर महीने बेसिकली इसके अंतर्गत दिए जाएंगे लक्ष्मी भंडार योजना के तहत। छाऊ नृत्य कौन से राज्य का है? तो उड़ीसा, झारखंड और पश्चिम बंगाल आपका करेक्ट आंसर रहेगा। चो छऊ के नाम से उसको जाना जाता है। ये एक अर्धशास्त्रीय नृत्य है, भारतीय नृत्य है, जिसमें उड़ीसा, झारखंड, पश्चिम बंगाल के लोग शामिल होते हैं। छऊ नृत्य भारत में जनजातीय नृत्य का एक लोकप्रिय रूप है जो मार्शल आर्ट के तत्वों को अपने आंदोलनों में शामिल करता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेराऊ नृत्य किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? तो मिजोरम का है। चेराऊ मिजोरम के पारंपरिक और सबसे पुराने नृत्यों में से एक है। इसे मिजोरम के सबसे पुराने नृत्य रूपों में भी जाना जाता है। इसे बांस नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। चेराऊ नृत्य में वाद्य यंत्र के रूप में घंटे और ढोल का प्रयोग किया जाता है। यह मिजोरम के सबसे प्रसिद्ध नृत्यों में से एक है जो उत्सव के अवसरों पर आकर्षण का केंद्र रहता है। मिजोरम ने के अन्य पारंपरिक नृत्य की बात करें, खुल्लम, सरलामाकाई और छिहलम मिजो, ये जो है मिजोरम के बेसिकली अन्य पारंपरिक नृत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, सतपुड़ा मेकल पर्वता के पर, पर्वतमाला के अंतर्गत कौन सा क्षेत्र नहीं आता? तो धार नहीं आता है, छिंदवाड़ा, बैतूल, सिवनी, बालाघाट, मंडला, खंडवा, खरगोन, ये जो जिले हैं बेसिकली ये क्षेत्र आता है आपका सतपुड़ा मेकल पर्वतमाला के अंतर्गत, धार इसमें आपका शामिल नहीं है। नस्ली भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को हर साल मनाया जाता है। नस्ली भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस बेसिकली है और यह दिवस जातिवाद, नस्ली भेदभाव के विरुद्ध एकजुटता का आह्वान करता है। मानव अधिकारों के उल्लंघन के अतिरिक्त इस नस्ली भेदभाव का मानव स्वास्थ्य और कल्याण पर भी हानिकारक प्रभाव पड़ता है। यह सामाजिक सामंजस्य में बाधा उत्पन्न करता है। अगला क्वेश्चन है, सिरोही राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो मणिपुर में है। सिरोही राष्ट्रीय उद्यान इम्फाल मणिपुर में स्थित है, तो म्यांमार भारत सीमा पर स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई है। सिरोही लिली को सिरोही लिली या लिथियम मैकलिना मणिपुर का राजकीय फूल भी बेसिकली इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है गाइस, या देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ एक दुर्लभ गुलाब सफेदी गुलाबी सफेद फूल है जो केवल सिरोही पर्वत श्रृंखला में पाया जाता है, जो इस क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से सुल्तान के कार्यकाल में पूर्व एवं पश्चिम बंगाल अलग हुआ था? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया एज it is. देखिए गाइस, यहाँ पर मनीष जी ने जितने भी क्वेश्चंस बताए पूरे के पूरे वो लिख कर आए थे, लाए थे। देखिए यहाँ पर पूरे के पूरे क्वेश्चंस वो लिख कर लेकर आए थे ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल पाए। उन्होंने इसीलिए क्वेश्चंस बताए गाइस कि उनको तो हेल्प मिल चुकी है, अब आगे जो एग्जाम देंगे उनको भी हेल्प मिल जाए, इसलिए सारे क्वेश्चंस वो लिख कर लाए थे और सबसे पहले हमने सटीक क्वेश्चंस हमें उन्होंने बताए। आइए आगे बढ़ते हैं और हम साइंस के फटाफट कवर कर लेते हैं। हमारी जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की Test series है, एमपीएसआई की स्पेशल Test series है, एमपी कांस्टेबल की है। इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है, आप एप्लीकेशन का डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है तो नाइट्रिक अम्ल कर देता है। गैस स्थिरांक का मान क्या होता है? प्रति सेकंड प्रति वर्ग मीटर 1.4 के से होता है। संचारी रोग कौन सा है? मलेरिया एड्स संचारी रोग के उदाहरण हैं। पेंक्रियाटिक एंजाइम किसके लिए प्रयोग किया जाता है? आंतों की गैस के लिए या पाचन सहायता के लिए रूप में बेसिकली ये यूज किया जाता है। गति से क्वेश्चन बना है आपका, कोशिका सेल से क्वेश्चन पूछा गया। एक प्रोटॉन का मान गैस अनुभार, इस तरह से क्वेश्चन बना है। ओम का नियम किस पर निर्भर करता है? लंबाई, मोटाई और तापमान पर निर्भर करता है। निम्नलिखित में से किसे जलवी, जली या कीटभक्षी पौधे के रूप में जाना जाता है? तो ये है आपका यूट्रिकुलेरिया। अवे अवेगाद्रो स्थिरांक का मान six point zero two two into one zero two three होता है। तो ये किसका होता है? अवोगाद्रो का स्थिरांक मान होता है। अग्नाशय में, अग्नाशय से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? इंसुलिन, ग्लूकोजन, ग्लूकागन और सोमेस्टोस्टेन, जो बेसिकली ये तीन हार्मोन्स है ये आपके रिलीज होते हैं, स्रावित होते हैं अग्नाशय से। अगला क्वेश्चन है, सरल लोलक की गति क्या होती है? ये क्वेश्चन बना है। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी संक्रमण से फैलती है? ये भी क्वेश्चन बना है। तो गाइस अगर हम बात करें हिंदी की, हिंदी में अलंकार से क्वेश्चन बना है, लोकोक्तियां आई है आपकी, वाक्य शुद्ध से क्वेश्चन पूछा गया, अनेक शब्द के लिए एक शब्द से यूज किया गया इसके लिए, विलोम शब्द, पर्यायवाची, उपसर्ग, समास, शुद्ध अशुद्ध, इन सभी टॉपिक से क्वेश्चंस बने। संज्ञा सर्वनाम से, नासिक वर्ण कौन सा है, इस तरह से यस रस से क्वेश्चन बना है आपका, मुहावरे से भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है। अगर हम बात करें इंग्लिश में, इंग्लिश में पांच क्वेश्चंस आर्टिकल से बने हैं। देखिए ये पांच क्वेश्चंस नहीं बन पाए हैं आर्टिकल से, क्लियर है, कम क्वेश्चंस बने, एक दो क्वेश्चंस हो सकता है बन गए हैं, क्लियर है। पी क्यू आर एस वाले छह से सात क्वेश्चंस देखने को मिले, एंटोनियम से एक क्वेश्चंस देखने को मिला, एंटोनियम सिनोनियम्स हो गए आपके, मिसस्पेल्ट हो गई। इसके अलावा एक्टिव पैसिव वॉइस से क्वेश्चंस बने, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से भी क्वेश्चन बने हैं। अगर हम बात करें गाइस मैथ्स में, तो मैथ्स में आपका एलसीएम एचसीएफ सुबह वाली शिफ्ट में आया था, I think अब भी पूछा गया है, क्लियर है। मिश्रण से क्वेश्चन बना है आपका, रेलगाड़ी से क्वेश्चन बना है, प्रतिशत से क्वेश्चन बना है, लाभान्वित से क्वेश्चन बना है, समय कार्य से क्वेश्चन पूछा गया, क्षेत्रमिति, इसके अलावा सरलीकरण, संख्या पद्धति है ना, सिंप्लीफिकेशन और आपका नंबर सिस्टम से क्वेश्चंस बने, आयु वाले क्वेश्चंस आपसे बने, एस आई सी आई से क्वेश्चंस बने, बोडमास, अनुपात समानुपात और चाल दूरी संख्या पद्धति यानी नंबर सिस्टम, इन सभी टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। I think यहाँ से आप अच्छे से कवर कर लेंगे इन सभी टॉपिक को, क्योंकि जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो पूरे हम आपको बताने में हेल्प आपकी कर रहे हैं। अगर आपका आगे आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप हमें इन नंबर पर जो स्टार्टिंग में हम आपको दे चुके हैं, इन नंबर पर अपने क्वेश्चंस जरूर से सेंड करें ताकि हम आपको सटीक एनालिसिस प्रोवाइड कर पाएँ। क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं। और जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की Test series है हमारी, एमपीएसआई की स्पेशल और एमपी कांस्टेबल की स्पेशल Test series है। एनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, बेस्ट टाइम है, बेस्ट ऑफर है और काफ़ी अच्छे स्कोर आप इनके माध्यम से कर सकते हैं। क्लियर है?
तो गाइज अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल मिले आपको तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करके स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन में आप आसानी से पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है? तो गाइज इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को नहीं किया है तो, और बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में कल की 1st Shift के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।